26 दिसंबर 2012 में चीन की राजधानी बीजिंग से ग्वांगझू शहर तक बनाए गए दुनिया के सबसे लंबे हाई स्पीड रेल मार्ग को खोला गया था। इसकी लंबाई दो हज़ार दो सौ अंठानवे किलोमीटर है। इसके बनने के बाद दोनों शहरों के बीच की दूरी आठ घंटे रह गई है, जो पहले 22 घंटे थी। यह रेल मार्ग 28 शहरों से होकर गुजरता है।